कि आज मैं आपने टाइटल में देखी लिया होगा कि आज मैं आपसे रीवी शेर करने जा रही हूँ ये का हरबल हेरोल का और ये का गोल्डन ग्लो स्किन ओयल का रिव्यू तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो स्वागत मेरे चैनल पर और आपको मेरे को सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल बटन इसे प्रेस कर दीएगा ताकि आप से कोई बारे में हैं और यह रहा है तो इतना में यूस कि अभी तक और गदित कि यह तृब कर सकते हैं और या फिर दूसरी भॉडर में भी आप ठासपर करके राख सकते हैं विसे जब भी अप्लाई करती हूं तो मैं तो यह तोड़ा कर लेती हूं यानि कि तोड़ा गरम कर ले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे हाथ में इस वकता यह का हरबल हेयर ओएल सबसे पहले में यहाँ पर आपको हेयर ओएल दिखा रही हूँ मौरी निंगा और ग्रीन मैजिक तो यह इस तरह की कि प्लास्टिक ट्रांसपेरेंट बोटल में आता है जैसा कि आप देख सकते और इसमें सभी नेश्रल इंग्रिडेंट का इस्तमाल किया गया है सभी हर्बल चीजों का इस्तमाल किया गया है और इसमें टोटल 27 इंग्रिडेंट्स इस्तमाल किया गया है इस ओयल को बनाने में तो यह देखें सभी इंग्रिडेंट इसके उपर मेंशन के हुए है सभी ची यह ब्लैक लर की लिड में आता है इसकी ब्लैक लर की लिड है और यह इस तरीके से ओपन हो जाता है यह चीज मुझे बहुत अच्छी लगती है कोई भी बॉटल हो like moisturizer की या lotion की या oil की इसमें क्या होता है कि आपको use करने में काफी असानी जाती है product waste भी नहीं होता है तो यह चीज मुझे बहुत अच्छी लगी है तो यह देखिए तो चलिए अब देख लेते हैं कैसे हमने इसे use कर रहा है तो चलिए हम में इसकी help से अपने बालों में massage कर लेती हैं और जब भी आप अपने बालों में इस oil से massage करते हैं guys तो अपने बालों को पहले अच्छे से सुलजा लीजे और बालों में अपने oil लगाने के बाद फिर से अपने बालों को अच्छे से कॉम कर लीजे ताकि oil आपकी roots तक अच्छे से फैल जाए आपके बालों में अच्छे से लग जाए और इसके बाद अपने बालों कोई भी शैंपू तो यह फाया और वम हम आपके डियूअ को लाख आपके और के वालों को इस ब बाल नेंड लाने बें हम ब Defense बने हैं जैसे कि आपते बैल और कितना One आफ्टर स्मूद हो गही है इसे लगाने के बाद और मेरा ड Lakes dandruff भी काफी कम हुई है इसे लगाने के बाद मैंने इसे भी दो से तीनी वार इस्तमाल के हैं मुझे बहुत ही अच्छे लगे है इसके रिजल्ट तो इसलिए गाईस मैं आप लोगे साथ भी इसका रिवीई शे चेज किया क्योंकि मेरे बाल भी अपसे पहले बहुत जादा तूट रहे थे तो आप थे खकते हैं इस अपने बालों को वाश कर लिया है मैंने इस यह अदा घंटा ही अपने बालों में लगा लिगा था और रिजल्ट आप पूल दी है नेक्स आप अपने बालों में शैंपू कर लीजे अगर आप इसके और बहतरी डिसर्ट चाते हैं तो आप इसे रात में भी लगा कर सो सकते हैं और हाँ गाईस आपने इसे वीक में दो से तिन बार लगाना है लाइक जब भी आप बालों को वाश करते हैं आप इसे आदा घंटा पहले भी लगा सकते हैं आपने बालों को वाश कर लीजे और वैसे वीक में दो से तिन भारी आप इसे अपलाई कर सकते हैं इसका कोई भी नुकसान नहीं है क्योंकि इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं सबी हर्बल चीजों का इस्तेमाल किया गया है हर्बल इंग्रिडेंट इसमें यूज किये गये हैं तो इसका कोई भी नुकसान नहीं है तो आप देख सकते हैं बस हां गाइस मुझे एक चीज की चोटी सी प्रॉब्लम जो मुझे यह लगी है वो यह है कि बहुत जल्दी जम जाता है तो आप इसे जब भी यूज करें तो आप इसको थोड़ा सा माइक्रोवेव कर दीजिए 10-20 से काफी होगा ताकि यह पिंगल जाए अच्छे से और इसके बाद आपने वालों में एपलाई कर सकते हैं आपको यूज करने में असानी होगी क्योंकि अगर यह आप यह एक सब्सक्राइब झालाई जिसके ऑपने में आप इसा बर इस तरीके से मसाज कर लिए जैसे कि मैं याँपर कर रही हूँ तो इससे आपके डाक सरकल्स और फालेंस की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी और जब भी आप ना आते हैं तब आप इसे मॉश्यराजरी की तरह पी अपलाई कर सकते हैं अपनी बुरी बोड़ी पर भी आप इसे इसकर सकते हैं और फेस पर भी आप इसे मसाज कर लीजिए हलके हाथों से और आदे घंडे तक लगा कर छोड़ दीजिए और इसके बाद आप बात ले लीजिए आप देखेंगे आपकी स्किन में बहुत इच्छी चमक आई है बहुत इच्छी ग्लो आगई आपकी फेस बर और बहुत ही सॉफ्ट और स्वूथ भी बनाता है आपकी स जाते हैं समर्स के लिए तो यह बैस्ट है बोटल लेकिन अगर विंटर्स में तो विंटर्स में अगर आप इसे यूस कर रहे हैं तो थोड़ी डिफिकल्टी ही हो सकती है कि यह जम जाता है तो इसे निकालने में थोड़ी सी मशक्रत करने बढ़ दखती है आपको क्यूंकि कि अगर आप माइक्रोवेव कर लाते हैं मैंसे प्रॉब्लम भी नहीं है बट अगर इसको और थोड़ी बड़े गोल कंटेनर में दिया जाता लाइक जैसे कि कोल्ड क्रीम आती है तो यह ज्यादा एजी रहती है आपके लिए इस्तवाल करनी तो जैसा कि आईस आप देख स दोनों प्रोड़क्ट की सेम कॉंटेटी है और हाँ गाईस मैंने दोनों प्रोड़क्ट एक साथ पर्चेस किये थे तो इसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में एस उजल दे दूगी तो आप एक बर चेक जरूर कर लिजेगा मुझे बहुत अच्छे डि अच्छे